कश्मीर घाटी में पहली बार कमल खिला है। BJP का झंडा लहरा रहा है। पंचायत चुनाव से पहले ही BJP ने यहां पहली बार अपना खाता खोला है। दक्षिण कश्मीर के दो म्युनिसिपल कमेटी में BJP प्रत्याशी निर्विरोध विजयी रहे। ऐसा इसलिए संभव हुआ क्योंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस और PDP पंचायत चुनाव में हिस्सा नहीं ले रही है। BJP के उम्मीदवार देवसर म्युनिसिपल कमेटी में सभी सीटों पर निर्विरोध चुने गए, जबकि 7 सदस्यीय काजीकुंड नगर पालिका में BJP के 7 उम्मीदवार निर्विरोध चुने गए। इन जीतों से साफ है कि दक्षिण कश्मीर की दो नगर पालिकाओं में BJP का चेयरमैन 35A को लेकर एनसी और PDP ने चुनाव का बहिष्कार कर रखा है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि कांग्रेस ने भी इन सीटों पर उम्मीदवार खड़े नहीं किए। आज तक ने जब प्रदेश कांग्रेस उपाध्यक्ष से बात की तो उन्होंने धांधली का आरोप लगाकर BJP की जीत पर सवाल खड़े कर दिए। गौरतलब है कि जम्मू कश्मीर का पंचायत चुनाव लगातार विवादों में घिरा हुआ है। पहले नेशनल कॉन्फ्रेंस और PDP का बहिष्कार और फिर आतंकवादियों की लगातार धमकी। उम्मीदवारों को डराने के लिए आतंकी अब तक 12 पंचायत घरों में आग लगा चुके हैं। कल कुलगाम के डीएचपुरा में एक पंचायत घर को फूंक दिया गया। आतंकी लगातार उम्मीदवारों को चुनाव न लड़ने की धमकी दे रहे हैं।
जिसने इलेक्शन में हिस्सा लिया है वो उस काम से बाज आ जाएगा इंशाल्लाह। जितने भी कैंडिडेट्स खड़ा हो गए हैं उनको हम ये वार्न करते हैं, 3 दिन के अंदर अंदर वो कश्मीरी अवाम से माफ़ी मांगेंगे।
जाहिर है, जब ऐसे हालात में BJP ने जीत हासिल की तो जश्न तो वाजिब है।
भारतीय।